दोस्तों, आज हम बनाएंगे meethi puri. ये बहुत ही खस्ता और करारी बनती है। ये खाने में तो टेस्टी है ही, ये हेल्दी भी बहुत है क्योंकि हम इसको गेहूं के आटे से बनाएंगे। इस नाश्ते की खास बात यह है कि आप इसको ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख सकते हैं। ये लंबे टाइम तक चलेगा, ख़राब नहीं होगा। इसको आप बच्चे के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और सफ़र में भी ले जा सकते हैं। बच्चे बड़े सभी को ये खस्ता करारी meethi puri बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Rao Manju Kitchen में। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी खस्ता करारी गेहूं के आटे की meethi puri. इस meethi puri को बनाने के लिए लेंगे तीन कप गेहूं का आटा। ये वज़न में 300 ग्राम है। आटा आप कप या कटोरी से नाप कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। आटा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितनी आपको ये meethi puri बनानी हो। और आप गेहूं के आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं, लेकिन गेहूं के आटे से ये पूरी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनेगी। और चार चम्मच डालेंगे सूजी, जिसको रवा भी बोलते हैं। थोड़ी सी सूजी इसमें डाल देंगे तो ये पूरी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। वैसे आप इसमें सूजी नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, सूजी को स्किप भी कर सकते हैं। और एक कप डालेंगे इसमें पिसी हुई चीनी। ये वजन में 100 ग्राम है। जिस कप से नाप कर हमने तीन कप गेहूं का आटा लिया है तो उसी कप से नाप कर एक कप चीनी का पाउडर डालना है। आप चीनी की जगह गुड़ या मिश्री भी डाल सकते हैं। और यदि आप मीठा खाना कम पसंद करते हैं तो चीनी का पाउडर आप अपने हिसाब से कम भी डाल सकते हैं। वैसे जो हम इसमें ये चीनी डाल रहे हैं वो बिल्कुल परफेक्ट है। ये ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है, लेकिन 100 ग्राम चीनी से ज़्यादा इसमें नहीं डालनी है। मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगी कि चीनी इसमें ज़्यादा क्यों नहीं डालनी है, ज़्यादा चीनी डालने से क्या प्रॉब्लम हो सकती है। और दो चम्मच डालेंगे तिल। ये घर के ऑर्गेनिक तिल है, इसलिए इनका कलर ऐसा है। आप बाज़ार में जो इस तरह के वाइट तिल मिलते हैं वो भी डाल सकते हैं। तिल डालने से इन पूरी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और यदि किसी को तिल पसंद नहीं है तो तिल को स्किप भी कर सकते हैं। और एक चम्मच डालेंगे सौंफ। थोड़ी सी सौंफ इस meethi puri में डाल देंगे तो भी इनका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और वन फोर चम्मच के करीब डालेंगे इसमें नमक। अब आप ये सोच रहे होंगे कि meethi puri में नमक का क्या काम है, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि काफ़ी लोगों को मीठा खाने के बाद ऐसा लगता है कि मुंह बहुत ज़्यादा मीठा मीठा हो गया है, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो ये मीठे को बैलेंस करेगा। इसलिए इसमें थोड़ा सा नमक भी ज़रूर डालना है। आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। और यदि आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
ये सारी चीज़ें आटे में अच्छे से मिक्स हो गई। तो अब इसमें डालेंगे इस खाने वाली चम्मच से नाप कर चार चम्मच देसी घी। यदि इसको कप से मापेंगे तो ये वन फोर्थ कप है। देसी घी जमा हुआ ही लेना है, गर्म करके नहीं लेना है। आप घी की जगह तेल भी ले सकते हैं, लेकिन आप इसमें तेल डालेंगे तो सात से आठ चम्मच तेल डालना पड़ेगा। घी को अब आटे में अच्छे से मिला देंगे। हाथ से ही घी को आटे में मिलाना पड़ेगा क्योंकि चम्मच से तो ये आटे में अच्छे से मिक्स नहीं होगा। और आप इस वीडियो को पूरा देखकर ये meethi puri बनाना ताकि आपको इनको बनाने में कोई दिक्कत नहीं हो। इनको बनाना तो वैसे बहुत आसान है, लेकिन यदि सही माप के साथ इसमें सारी चीज़ें नहीं डालेंगे तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है इनको बनाने में। इसलिए वीडियो को पूरा देख कर ही आप ये गेहूं के आटे की पूरी बनाना। आप ये meethi puri ज़्यादा बना रहे हैं और आपको इसमें घी डालने का कोई आइडिया नहीं है कि आटे में घी कितना डालना है, तो आप आटे को इस तरह से बाइंड करके देख सकते हैं। आटा अच्छे से बाइंड हो रहा है तो इसका मतलब है कि आटे में घी बिल्कुल परफेक्ट है। आटा यदि अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है तो फिर इसमें आप ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा घी या तेल डाल सकते हैं। घी भी सारे आटे में अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट आटा गूंद लेंगे। जैसे पूरी के लिए आटा गूंदते हैं ना, ये आटा उससे थोड़ा ज़्यादा टाइट गूंदना है। इसमें बहुत ध्यान से थोड़ा थोड़ा पानी डालना है क्योंकि हमने आटे में घी भी डाला है और चीनी का पाउडर भी डाला है, तो इस वजह से इसमें ज़्यादा पानी ही नहीं लगेगा। एक बार में यदि आटे में ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये meethi puri अच्छे से नहीं बन पाएगी। और इसमें ज़्यादा लोच लगाने की ज़रूरत नहीं है। जब ये सारा आटा अच्छे से इकट्ठा हो जाएगा तभी तक इसको गूंदना है। ये देखिए आटा ऐसा होना चाहिए। आप इसको ढककर रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इसकी छोटी छोटी लोई बनाएंगे। लोई आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कैसे भी बना सकते हैं। अब इस लोई को हाथ से इस तरह से दबाएंगे। आप इनको बेलन से बेलना चाहते हैं तो बेलन से भी बेल सकते हैं, लेकिन आप इनको इस तरह से हथेली से दबा दबा कर बनाएंगे तो ये पूरी बिल्कुल मठरी के जैसी बनेगी। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। ऐसे ही सारी पूरी बना लेंगे। ये देखिए हमने सारी पूरियाँ बना ली। ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। हमने इनको बेला भी नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट बनी है। इनमें यदि क्रैक है तो कोई दिक्कत नहीं है। इन क्रैक की वजह से ही ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और अब पैन में डालेंगे देसी घी। मैं ये meethi puri देसी घी में बना रही हूँ। आप इनको तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन आप इनको सरसों के तेल में बना रहे हैं तो सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करके इन पूरियों को फ्राई करना है। घी अच्छे से गर्म हो गया तो अब इसमें आटे का छोटा सा टुकड़ा डालकर देखेंगे।
ये देखिए, घी बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। पूरी बनाने के लिए हमें घी इतना ही गर्म चाहिए। तो अब इन पूरियों को उठाकर पैन में डाल देंगे। पूरी को जब घी में डालेंगे तब गैस को दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर रखेंगे। दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखकर इनको फ्राई करेंगे। एक बार में पैन में जितनी पूरी आराम से आ जाए डाल सकते हैं और इनको पैन में डालते ही नहीं पलटना है। जब ये एक साइड से थोड़ी पक जाएगी तभी इनको पलटना है और इनको बहुत ही आराम से पलटना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है तो टूट भी सकती है। मैंने आटे में चीनी डाली थी तब आपको ये कहा था कि इसमें बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालनी है, ज़्यादा चीनी की वजह से ये पूरी अच्छे से बन नहीं पाएगी। तो मैंने ये इसलिए कहा था कि यदि आटे में चीनी का पाउडर बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो जब हम इन पूरियों को फ्राई करेंगे तो ये पूरियाँ टूट सकती है, यानी कि ये अच्छे से बन नहीं पाएगी। इसलिए इसमें सारी चीज़ें सही माप के साथ ही डालनी है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर इनको 10 से 12 मिनट के करीब हो गए फ्राई करते हुए। इनका कलर भी बहुत अच्छा हो गया, ये कुरकुरी भी हो गई और अंदर तक अच्छे से पक भी गई है। तो अब इनको थाली में निकाल लेंगे। अभी ये बहुत गर्म है तो आपको ये हल्की सी सॉफ्ट लगेगी, लेकिन जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो ये खाने में बिल्कुल बिस्किट और meethi mathri के जैसी लगेगी। ऐसे ही बची हुई पूरियों को भी फ्राई कर लेंगे। ये लीजिए, अब हमारी बहुत ही टेस्टी हेल्दी खस्ता करारी बिस्किट के टेस्ट वाली meethi puri तैयार है। आप इनको तीज त्योहारों पर ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख सकते हैं। ये लंबे टाइम तक चलेगी, ख़राब नहीं होगी। आपको ये meethi puri banane ka tarika ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। वीडियो को लाइक और शेयर भी करना अपने दोस्तों में। मुझे अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।